हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे एक कंस्ट्रक्शन मिस्टेक के बारे में। प्रैक्टिकल आपको दिखाएंगे साइट पर ले चल के कि यहाँ पर क्या मिस्टेक की गई थी कि इतना बड़ा नुकसान को झेलना पड़ा। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि यहाँ पर ब्रिक वर्क किया गया है और वो ब्रिक वर्क जो पुराना ब्रिक वर्क है, यानी जो दो ब्रिक वर्क किए गए थे उसमें से दोनों के बीच में गैप्स आ गए हैं और एक ब्रिक वर्क जो है दूसरे ब्रिक वर्क से अलग हो गया है, काफ़ी बड़ा क्रैक्स आया है और वहीं पर जो फ्लोर है वो फ्लोर भी धंस गया है, उसमें भी मेजर क्रैक्स आए हैं। तो आज के इस वीडियो में हम इस कंप्लीट वीडियो में देखेंगे कि दीवार की क्या प्रॉब्लम रही है, ब्रिक वर्क करते समय क्या मिस्टेक की गई थी कि इस तरह के प्रॉब्लम को फेस करना पड़ा, और जब फ्लोर बनाया जा रहा था तो फ्लोर बनाते समय क्या-क्या मिस्टेक की गई थी कि फ्लोर धंस गया और इतना बड़ा कंस्ट्रक्शन फेलियर हो गया। तो आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल पर नए हैं, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ इन फ्यूचर देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम ब्रिक वर्क के बारे में देखेंगे। जैसे कि आपको कई सारी वीडियोस में बताया गया है कि जब भी आपको ब्रिक वर्क करना है, जैसे मान लीजिए कि ये ब्रिक वर्क पहला वाला कंप्लीट हो गया था, उसके कुछ समय के बाद हमको ये वाला ब्रिक वर्क करना था जिसमें क्रैक्स आई हैं। तो ये करने से पहले आपको क्या करना है कि जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है कि जो पुराना ब्रिक वर्क था वो प्लास्टर्स दिख रहे हैं, वो प्लास्टर के ऊपर ही नए वाले ब्रिक वर्क को कर दिया गया था। जब आप प्लास्ट जब आप पुराना ब्रिक वर्क कर चुके थे, उस पर प्लास्टर वर्क कंप्लीट हो गया था और वहाँ से आपको नया ब्रिक वर्क करना था, तो आपको करना ये चाहिए जिससे क्रैक ना आए कि जो पुराना ब्रिक वर्क हुआ था उसके ऊपर जो प्लास्टरिंग हुई है उस प्लास्टरिंग को आप अच्छी तरीके से छील दें, क्योंकि ये प्लास्टर वर्क किए हुए ब्रिक के ऊपर से अगर आप नया ब्रिक वर्क करेंगे तो प्लास्टर इतना स्मूथ हो गया कि उसके ऊपर जो है हमारा नया ब्रिक वर्क की बॉन्डिंग इतनी अच्छी से नहीं हो पाई। तो आपको करना ये है कि आप या तो वहाँ पर बड़े-बड़े टाँचे दे दें, हैकिंग प्रोसेस कर दें, नहीं तो फिर सबसे आसान ये है कि आप जो प्लास्टर वर्क हुआ है उसको छील करके बिल्कुल ब्रिक के पास से नए ब्रिक वर्क को स्टार्ट करें। इस तरह का काम किया गया होता तो यहाँ पर मिस्टेक नहीं हुई होती, लेकिन यहाँ पर प्लास्टर के ऊपर से ही ब्रिक वर्क को स्टार्ट कर दिया गया, ना कोई टाँचा दिया गया, ना कुछ किया गया, ना हैकिंग की गई। तो इस तरह का एक ये फेलियर देखने को मिला। तो अगर प्लास्टर वर्क को हटा दिया गया होता या फिर टाँचे लगाने के बाद अच्छी तरीके से वहाँ पर क्यूरिंग की गई होती, थोड़ा सा सीमेंट का घोल उस पर डाला गया होता, उसके बाद वहाँ पे नए ब्रिक वर्क को स्टार्ट किया गया होता, तो ये फेलियर नहीं होता। अब हम बात करेंगे हमारे फ्लोर के बारे में। जैसा कि आप ये देख रहे हैं कि ये बिल्डिंग का स्टार्टिंग पॉइंट जो है, यहाँ पर घर के सामने पार्किंग के लिए फ्लोर बनाया गया था। तो यहाँ पर प्रॉब्लम ये आई है कि जहाँ जहाँ पर ब्रिक वर्क है वहाँ पर तो फ्लोर ठीक है, मतलब नीचे से जो ब्रिक वर्क किया गया है सर, जो हमारा बॉटम लेवल था वहाँ से जो हमको अपना फिनिशिंग लेवल आना था ये लगभग लगभग दो या तीन फीट के आसपास का है। तो यहाँ पर जो हमने चौहद्दी के तौर पे यानी जो हमने बाउंड्री के तौर पे ब्रिक वर्क दिया था वो तो बिल्कुल अच्छी तरीके से दिया था, लेकिन इसमें हमने सॉइल की फिलिंग करी। जब यहाँ पर सॉइल की फिलिंग की गई तो एक ही बार क्या होता है कि पूरे बल्क में सॉइल को फिल कर दिया जाता है, ऊपर से हल्का कॉम्पैक्शन दे करके फ्लोर बना दिया जाता है। बाद में होता यह है कि जब पानी आता है या फिर रेन वाटर कह लीजिए या फिर जो हमारा नॉर्मली जो हम पानी गिराते हैं वो पानी, पानी जब पहुंचता है तो हमारा जो सॉइल है वो सेटल होता है। सेटल का मतलब कि जब हम मिट्टी को भरते हैं तो उसमें बहुत सारे गैप्स रह जाते हैं। जब पानी मिट्टी पाता है तो वो नीचे की तरफ बैठता है, मतलब वो अपनी पोजीशन को सेटल करता है। तो इससे होता यह है कि बहुत सारी स्पेस जनरेट होती है और वहाँ पर स्पेस बनने की वजह से जो हमारा ऊपर का फ्लोर है उस पर थोड़ा भी फोर्स या वेट लगता है तो वो धंस जाता है। तो यहाँ पर ये मिस्टेक की गई। मिस्टेक यहाँ पर ये नहीं करनी चाहिए थी कि जब फ्लोर को बनाया जा रहा था तो हर जगह यही देखा जाता है कि लोग जित मान लीजिए कि पाँच फीट तक मिट्टी की भराई करनी है तो लोग पाँच फीट तक मिट्टी की भराई करने के बाद ऊपर से कॉम्पैक्शन करते हैं। ऊपर से जब आप कॉम्पैक्शन करते हैं तो वो कॉम्पैक्शन का जो असर है, जो फोर्स है, वो जो कॉम्पैक्ट है, वो लगभग एक दो या तीन फीट को ही प्रेशर कर प्रेशराइज कर पाता है, बैठा पाता है। तो जब भी आप सॉइल को फिलिंग करें तो आप पहले दो फीट या तीन फीट सॉइल को भरें, उसके बाद प्रॉपर कॉम्पैक्शन करें, पानी डालें, उसको अच्छे से बिठाएं, फिर नेक्स्ट लेयर जो है दो से तीन फीट का डालें, फिर उस पर कॉम्पैक्शन करें और फिर पानी डाल करके उसको अच्छे से सेटल करें, उसके बाद ही अपना फ्लोर बनाएं। तो यहाँ पर यही मिस्टेक की गई थी जिसकी वजह से फ्लोर धंस गया और ये मेन रीज़न था। तो दोस्तों ऐसे ही बहुत सारी मिस्टेक कंस्ट्रक्शन में की जा रही हैं और बहुत सारे वीडियोस में पहले बताया जा चुका है कि किस तरह से ये मिस्टेक आपको नहीं करना है। दोस्तों वीडियो को शेयर करिए क्योंकि इसका अवेयरनेस ना होने की वजह से बहुत सारी मिस्टेक की जा रही हैं, तो वीडियो को प्लीज़ शेयर करिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल पर नए हैं कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ इन फ्यूचर देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए। Thank you.